हेलो दोस्तों नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टार्गेट गवर्मेंट पोस्ट में देखिए बात करेंगे यूपी वेड इंटरंस को ले करके आप इस तक सुचना आज तीस नॉवंबर के आप लोगों के लिए क्या है लखनौ विश्विद कि में एक लिस्ट बना लेनी चाहिए और कॉलेज हमें लॉग करने चाहिए तो अगर आप यह सब सोच रहे हैं तो हो सकता है कि आप लेट हो जाएंगे या फिर आप मिस्टेक कर देंगे क्योंकि यह लास्टाइम होता हूं लास्टाइम में काफी लोग क्या करते हैं तो बहुत ज्यादा chances होते हैं कि गलतियां बहुत सारी होती हैं कि जो college आप नहीं चाहेते हो हलाकि कभी कभी क्या हो जाता कि कुछ college ऐसे होते हैं जो कि आप नहीं select करना चाहेते हो और वो गलती से हो जाते हैं और आप नीचे जो selected college हैं जो आपने add कर लिए add list में आप चेक भी नहीं करते हैं स्क्रॉल करके क्योंकि आपको लगता है कि हमने सारे वही college select किये हैं जो हमें चाहिए थे लेकिन कभी कभी एक ही नाम हो सकते हैं या मिलते जुलते नेम हो सकते हैं college के तो फर वहाँ पर आपको गलती समझ में आएगी लेकिन अभी आपको देखना जरूरी है कि आपने जो college add किये थे save and continue किया था आपको आज लॉक कर देना है टाइम से अगर लॉक नहीं कर पा रहे हो भूल जाते हो या आपको समय नहीं नहीं मिल पा रहा तो by default वह college आपके लॉक हो जाएंगे ठीके तो गलती क्या नहीं करनी गलती यह हो जाती है आप लोगों से कि आखरी दिन होता है कुछ लोग सोचते हैं कि 22 को कर लेंगे 22 को टाइम नहीं मिला तो 23 को कर लेंगे फिर यह जल्द बाजी में वह लिस्ट बनाना भूल जाते हैं और ना तो वह college लिस्ट देखते हैं अपने यह calling 24 college जो उने लगता है या फिर वह maximum college चूज कर लेते हैं तो आप वही college चूज करें जो आप जिनमें आपको admission चाहिए हो नहीं तो आपका जो 5000 advanced college fees है यह फस जाएगा ठीक है फसने का मतलब यह है कि आपने जो college चूज किया था हो सकता है गलती से आपने कोई ऐसा college चूज कर लिए जिसमें आपको admission नहीं चाहिए या फिर बहुत दूर है आपके यहां से आप उसमें admission लेने एक state rank से लेकर के 1,40,000 state rank तक के student है वो phase second में जो registration कर पाएंगे कल 24 नॉमबर से और allotment result आपका जो एक से लेकर के 50,000 तक के state rank वाले student उनका allotment कल आ जाएगा ठीक है तो allotment कल आ जाएगा उसके बाद जो यह student है इनको कैसे college चूज करने है और किस college में कितनी सीटें बची ह हो ही है उसके लिए आप next video जरूर watch करें क्योंकि वहाँ पर मैं आपको exactly authentic तरीके से update बताऊंगा कि कितनी सीटें कि college में खाली है ठीक है तो गलती नहीं करनी है last day है तो काफी traffic भी हो जाता है side पे कि कुछ लोग lock करना बाद में सोचने कि lock कर देंगे जैसे मैंने अभी आप को बताया कि save and continue के बाद में जब आप उसको check कर लें और रिचेक कर लें फिर उसके बाद उसको lock करें अच्छे से list बना लें एक बार उसके बाद में ही college करें ठीक है कि आपको कौन-कौन से college चाहिए थे उनको ही select करें बाकी फालतों college मत select करें तो यह गलती ना करें वरना आपका जो advanced college fees है फिर आपका यह first जाएगा ठीक है समस्या हो जाती है फिर आप बोलते हो कि आपका फीस अभी तक वापस नहीं है advanced college ठीक है तो पहली बार में जो college चाहिए हो आप अपनी rank के आधार पर ही college चूज करें first time में ही जो आपको चाहिए हो उसको आपको ज्यादा बेर ख्याल रखें जैहिन कोई समस्या कॉमेंट करके पूछ सकते हैं